Welcome दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tech JCC पे। आज मैं आपका आज हम बात करेंगे JavaScript में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, ECMAScript के बारे में। तो क्या होता है ये देखेंगे आज। तो हमने ऑलमोस्ट जो कोर हमारे पीएचपी सॉरी अपनी JavaScript उसका टॉपिक कवर कर लिए हैं। तो आज हम थोड़ा सा एडवांस JavaScript के बारे में देखेंगे, जो एडवांस हमारा फ्रेमवर्क होगा या कुछ भी होगा वो देखेंगे आज। तो एक एम एस एक ECMAScript क्या होता है, ये एक स्टैंडर्ड है, ठीक है। ये क्या है, ये एक स्टैंडर्ड है, कब आया था, वन नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, ठीक है। तो ये मतलब एक स्टैंडर्ड है, तो इसको क्या फॉलो कर रहा है, JavaScript, ठीक है। JavaScript कब आया था, ये उसकी थ्योरी है, ठीक है। तो एक ECMAScript क्या है कि एक स्टैंडर्ड है जिसको JavaScript फॉलो करता है, ठीक है। ये इसका वर्जन है, ठीक है, कब रिलीज़ हुआ था, first version, second version, third version, fourth version release ही नहीं हुआ था, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत आ गई थी, एक्सेप्ट नहीं हुआ था। तो उसके बाद हमारा पांचवा वर्जन है जी, जिसके कुछ अपना जिसके कुछ मेथड जो जो उसमें ऐड ऑन किए गए। जो हमारा मेन हमारा जो ई एस सिक्स है, ठीक है, ई एस सिक्स क्या स्क्रिप्ट में जो मेजर चेंज किया गया ना, वो ई एस सिक्स में किया गया, ठीक है, दो two thousand two thousand fifteen में, ठीक है। जो सिक्स वर्जन था उसमें मेजर चेंज आया। आपकी जो इंटरव्यू होगी ना, आपकी जो इंटरव्यू ई एस सिक्स में होगी, ठीक है। आपको इंटरव्यू क्या करेगा, इसमें पूरी पहचाने की कोशिश करेगा, इसमें आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, तो उसके अलावा उसका आपका सोल्यूशन निकालना होगा ई एस सिक्स में, ठीक है। मतलब ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं इंटरव्यू में, JavaScript के इंटरव्यू में, वो ई एस सिक्स के आते हैं, ठीक है। आपने कोई और भी और भी कोई फ्रेमवर्क फ्यूचर में फ्रेमवर्क सीखना है, ठीक है, जो भी JavaScript में रिलेट करता हो, तो वो अगर कुछ भी अपने कोई भी प्लेटफॉर्म सीखना है, कोई भी फ्रेमवर्क सीखना है जो JavaScript से रिलेट करता हो, तो उसके लिए सबसे पहले आपको ई एस सिक्स आना चाहिए, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद में जो इसके वर्जन आए, तो लेटेस्ट वर्जन कौन आया, ये वाला आया टू हज़ार ट्वेंटी में, ठीक है। तो मतलब मेन जो हमारा होगा ई एस सिक्स होगा। इसके बारे में हम आने वाले वीडियो में देखेंगे कि क्या है ECMAScript। तो जो मेन हमारा जो जो हमारी जो JavaScript है, तो इस पे बेस है। जब भी इस इस मतलब स्टैंडर्ड में इस ECMAScript में चेंज होता है, तो JavaScript ही उसी हिसाब से अपडेट हो जाती है। JavaScript क्या होती है, उसके हिसाब से अपडेट होती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आने वाले टाइम में हम इसके रिलेटेड पूरा डीप में इसको पढ़ेंगे, स्टडी करेंगे, इसके रिलेटेड प्रोग्राम करेंगे। तो ये हमारा एक मतलब एक ये एक स्टैंडर्ड ही है, ठीक है। स्टैंडर्ड हम इसको फॉलो करेंगे एडवांस JavaScript में, तो हम एडवांस JavaScript बोल सकते हैं इसको। तो इसके रिलेटेड हम फ्रेमवर्क भी जो भी हो वो भी देखेंगे। तो ये हमारा था ECMAScript। तो ई एस सिक्स में हम पढ़ेंगे आने वाले टाइम में, ठीक है। तो सिंपल था, I hope आपको समझ लग गया हो। फिर भी इसमें दिक्कत तो प्लीज़ कमेंट करके बताना। Thanks for watching.